चानल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबायो वीडियों के लीटिस्ट अपडेट के लिए बेल आइकॉन को दबाय धन्यवाद हेलो फ्रेंज स्वागत हाब सभी का हमारे चैनल क्विकरिश्टेडी में मैं कमल मिष्ट इस वीडियो के माध्यम से दोस्तो आपको यहापर इंडियन आर्मी कलर के लिए दोस्तो इंगलिश्ट का यहापर सैंपल पेइपर प्राऊंगा दोस्तो एक question हमारे यहांपर महत्पूर हैं जो आपके गतवर्शन में पुछे गेती दोस्तो आपको पता लग पाएगा कि हमारे किस तरह के question आपके English में पुछे जाते हैं दोस्तो तो देखे आप इनको ध्यानपूर के यहांपर देखेंगे और प्रारम से लेखर के यहांपर इनका लुथफ पूट आएंगे दोस्तो देखे पहला आपको यहांपर direction दी रहती है दोस्तो आपको कुछ question आपको यहांपर direction के अंदर करने पड़ते हैं question number यहाँ पर 16 से 20 तक के लिए यहाँ पर direction दिये है in the questions sentences are given with blanks to be filled in with an appropriate words four alternative are suggested for each question choose the correct alternative out of these four दोस्तो आपको यहाँ पर देखे fill in blank वाला question है आपको खाली स्थान को भरना है दोस्तो आपको चार options यहाँ पर दिये रहेंगे जिनमें से आपको उच्छेत वाला भरना पड़ेगा देखे पहला आपको यहाँ पर किया है दोस्तो for a child a blow dead as self-esteem is terrible thing दोस्तो यह आपको भरना है दोस्तो यहाँ पर blow दोस्तो आपको यहाँ पर off आ जायागा अर्थात for a child a blow of self esteem is a terrible thing दोस्तो खुदगर जी यो बच्चे के लिए है वो क्या है terrible thing है तो यह आप कहाँ पर आ जाएगा अब देखे हम अगला question आपर देखते हैं दोस्तो अगला question आपर है it is our duty to get that ass करके the truth दोस्तो यह हमारी duty है get के बाद दोस्तो आपका add आएगा add the truth यहाँ पर सत्य तब पहुंचने की अब दोस्तो जी के अगला question आपका आपर क्या है he told me that he watching a movie दोस्तो watching a movie देखे आपका यहाँ पर यह indirect वाला है दोस्तो आपका direct के बाद indirect बनाया गया है तो he told me that he दोस्तो आपका यहाँ पर past का करद दोस्तो यहाँ पर पास्ट का फौंवाएगा तो आपका यहाँ आपका option नमर यहाँ तो यहाँ फिनिश्ट यहाँ पर आपका जागा वाँ फिनिश्ट watching the movie वो खत्म कर चुके थे मुवी को अब देखे हम अगला देखते हैं यहाँ पर I do my work, that is carefully to make mistakes दोस्ते हैं आपर आपका देखिए क्या हैगा so, very, to या फिर more दोस्ते हैं आपर I do my work, too carefully to make mistakes अब देखे हैं अगला question आपका आपर क्या है अगला यहाँ पर है दोस्तों आपका he is very good, that is करके making stories दोस्तों कहानी बनाने में बहुत अच्छा है, तो यहाँ पर देखे good, यहाँ पर making stories के लिए दोस्तों आपका यहाँ पर at आएगा, तो he is very good at making stories तो आपका सही हो जाएगा, अब दोस्तों देखे हैं यहाँ पर नई direction आपर दी है जिसमा में दिया है 21 से लिए 25 तक के question के लिए, in these questions, out of these four alternatives, choose the one which is best express the meaning of the given word दोस्तों आपर देखे best express मतलब वही आपका minute रखने वाला, आपको यहाँ पर choose करना मालीजी आपको दोस्तों आपर एक synonym जिस तरह आपको choose करना पड़ता वही आपका यह है, तो वह आपको choose करना है, पहला आपको दिया request दोस्तों, request का मतलब क्या होता हमारा, एक प्रार् forwarding दोस्तों, forwarding मतलब दोस्तों आपका होता है इतला करना या फिर संकेत देना, तो दोस्तों आपका यहाँ पर देखे alarm, forecast या failure या फिर foresight, दोस्तों आपका यहाँ पर alarm हो जागा, alarm मतलब आपका क्या होता है, इतला करना या फिर घटना के पूरू संकेत देना है, सूचना करना दोस्तों दिखे अगला कोशन आपके आपके आपर क्या है चेंज चेंज मतलब दोस्तों आपका परिवर्टन हो गया बदला हो गया या नया हो गया तो दोस्तों आपका क्या हो जागा अल्टर हो जागा या फिर रिवियो हो जागा या फिर रिपीट हो जागा दोस्तों यह आपका altr हो जाएगा क्योंकि change मतलब भinnah होता है आपका या अलग होता है तो दोस्तो अगला question आपका हैoric Amplicו क्या है teenism en Wallace आए दोस्तों Xenu it का मतलब बंथा किसले है दोस्तों जो वाश्य मतलब वास्त हुअ जो तो Zen here intrent, वॉक्शन वाज्तावे, या तो, होतु होता है, तो यहाँ पर goda जा गागा, या फिर real आएगा, या फिर attractive आएगा दो, या फिर loveable आएगा, दोस्तो यहाँ पर आपका real आएगा, option equal अब Tomел आपकाких सही हो जाएगा, अब दोस्तो देखेंगा, अगला आपका लोस्तों आपर equine है equine का मतलभ यहांपर आपको पता होना चाहिए दोस्तो यह आपका परेशित कराना होता है दोस्तो जब आप नए व्यक्ति का पर परकरते हैं से करा किसी का परेशिय कराते हैं तो यह दोस्तों आपका acquaint कहलाता है तो introduce आपका option पर भी आला दिखता है तो इंटर्ड्यूज आपका हो जाएगा दोस्तो डिरेक्शन ही आपर हमें दिये देखी 26 से 30 तक के क्वेशनों के लिए in each sentence given blow one word has been printed in board दोस्तों दीखें आपर एक word यहाँ पर printed किया गया बोर्ड से अर्थात काले से यहाँ पर print किया गया है blow the sentence four words are suggested one of which can replace the word printed in bold without changing the meaning of sentence find the appropriate word in each case दोस्तों देखें आपको यहाँ पर दिया है कि जो board जो word है दोस्तों उसकी जगह पर चारों में से एक इस तरह का word है जो replace कर देगा अर्थात बदल देगा लेकिन उससे दोस्तों मिनिंग में sentence के कोई भी अंतर नहीं पढ़ेगा तो वो आपको यहाँ पर भरना है देखें दोस्तों पहला आपको यहां पर क्या दिया है आपको देखें चाहें तो आप दोस्तों यहां पर सीधा बोर्ड वाला को देख सकते हैं staying आप देख सकते हैं तो direct भी आप कर सकते हैं यह आप चाहें तो help आपको दोस्तों आपर sentence से मिल जागी आप पढ़ेंगे तो थोड़ा आपको help मिल जाएगी in a hole blow a mango tree a snack watch staying अर्थात एक mango पेड़ के नीचे यहां पर बिल में क्या रहता था a snack watch staying दोस्तों staying का मतलब आपका रहना होता है तो रहता था दोस्तों यहां पर देखिए जब दो तीन दिन के लिए आदमी रहता है तो वहां के लिए staying आता है या फिर जहां permanently रहता है वहां के लिए living आता है मतलब staying दोस्तों आपका रहने के लिए ही इस्तेमाल होता है तो दोस्तों करो देखिए हाल्टिंग या फिर living या फिर सिटिंग दोस्तों करो पर उप्षिन को लीविंग आपका हो जाएगा आपsna연 पर क्या है एक वोज useless attempt on her part to appear in the examination, दोस्तों आपका useless का मतलब क्या हो गया anowshake हो गया दोस्तों जो कोई भी उपयोगी ना हो तो वो आपका useless हो गया तो दोस्तों आपका यहां पर देखिए fruitful होगा या फिर unjustified होगा या फिर future होगा या suitile होगा दोस्तो suitile का मतलब आपको use less ही होता है मतलब आपका अनाउष्य होता है दोस्तो तो आपका option number dec cinnamon सही हो जाएगा अगला देखिया आपको यहां पर क्या दिया he is going to destroy you destroy मतलब बरबाद करना होता है दोस्तो वो गया है आपको बरबाद करने destroying मतलब आपका नश्ट करना बरबाद करना होता दोस्तो और ruin मतलब भी दोस्तो आपका बरबाद करना नश्ट करना होता है तो आपका option नमर इवाला सही हो जाएगा अब दोस्तो देखे अगला आपका अपर क्या दिया है अगला आपको दिया he was confident that his plan would work well उसे confident है कि उसका plan good अच्छा काम करेगा गुड़ वर्क करेगा दोस्तों आपका आपका भरना है confident मतलब दोस्तों आपका क्या हो गया sure हो गया दोस्तों तो option नमर आपका सी वाला दिखता है sure तो sure आपका हो जाएगा अब दोस्तों दिखे अगला question आपका आपका क्या है this is proper time to eat food दोस्ते आपर देखी ये proper मतलब दोस्तों उचित होता है उचित या फिर आप कहें ठीक यहाँ पर तो wrong हो जाएगा या फिर accurate हो जाएगा या फिर exact हो जाएगा या फिर appropriate हो जाएगा दोस्तों appropriate मतलब आपका उचित होता अभी आप ऊपर question हों भी देख रहे थे कि choose appropriate word दोस्तों appropriate मतलब उचित proper तो option नमर डिवाल आपका सही हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर question थे जो आपके इस तरह के पूछे जाते है लर्क में तो इनको आप तयार कर लेंगे दोस्तों और इस तरह क्वेशन की आप तयारी करेंगे और भी हम दोस्तों आपको जो अन्ने question पूछ आते हैं उनको भी आपको बताए जाएंगे हमारे साथ यह बने लेगा दोस्तों अब हम मिलते हैं आपको नेक्ट वीडियो में तो के थैंस